हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज के इस नए सत्र में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग फिर से बात करेंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में। ठीक है दोस्तों, आज हमारे फिर से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे और वो भी आप सबको पता है कहाँ से होंगे, वो होगा बायो वाले पार्ट से। ठीक है, बायोलॉजी का जो हमारा पोर्शन है, ठीक है, बायोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मैं करवा रहा हूँ ऑब्जेक्टिव। ठीक है दोस्तों, अभी आप जो है इनको अच्छी तरीके से एक्सप्लेनेशन के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ इनको जो है आप लोग पढ़ते रहिए। उसके बाद आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल सिलेक्टेड मटेरियल आपको मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग बिल्कुल इनको अच्छे से देखिए, सीखिए और समझिए। ठीक है, बाकी आप लोग अदर टॉपिक के लिए आप लोग बिल्कुल कमेंट करके हमें बताते रहिए, आपको जो भी प्रॉब्लम हो उसके लिए आपको क्लासेस मिलते रहेंगे दोस्तों। ठीक है, बाकी जो क्लासेस चल रही है आप उनको देखते रहिए, समझे बात को। चलो ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। देखिए इससे जस्ट पहले, ठीक है, इससे पहले 21 क्वेश्चन हो चुके थे। ठीक है, इससे पहले 21 क्वेश्चन हो चुके थे, तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे। ठीक है, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे 22। ठीक है, 22वें क्वेश्चन से हम लोग क्लास को स्टार्ट करेंगे दोस्तों। क्लियर है? चलो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। ठीक है, यहां पर जो आपका बाईसवां क्वेश्चन है मेरा दोस्तों, ठीक है, बाईसवां क्वेश्चन यहां पर क्या कह रहा है, जरा ध्यान से देखिएगा आप लोग। कह रहा पराग कण का जनन केंद्र, अरे ये तो मिट गया भाई, चलो ऐसे देखना, पराग कण का जनन केंद्र कितने नर युग्मक बनाता है। एक मिनट रुकिएगा। ठीक है, यहां पर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए, कह रहा है परागकण का जनन केंद्र कितने नर युग्मक बनाता है। तो यहां पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आपका कितने बनाता है, कितने नर युग्मक बनाता है, दो। कितने नर युग्मक बनाता है दोस्तों, दो बनाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है आपका, निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है। तो पुष्प का जो कौन, ऐसा कौन सा भाग है, मतलब फर्टिलाइजेशन क्रिया होने के बाद अंडाणु और बीजाणु, मतलब कहने का मतलब जब मिलता है, ठीक है, तो आपका कहने का मतलब क्या है, तो यहाँ पर आपका कुल मिला के यहाँ पर देखिए जो आपके पॉलीग्रेन्स होते हैं वर्तिकाग्र में जाते हैं, ठीक है, वर्तिका में जाते हैं, तो वहां पर क्या होता है, वहां फर्टिलाइजेशन की क्रिया होती है। कैसी क्रिया होती है दोस्तों, फर्टिलाइजेशन की क्रिया होती है, मतलब निषेचन की क्रिया होती है। तो वहां पर बोला जा रहा है कि उस मतलब कौन सा भाग जो होता है वो फल में बदल जाता है। ठीक है, कौन सा भाग जो होता है फल में बदल जाता है। तो दोस्तों आपका जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अंडाशय। कौन सा ऑप्शन आपका सही है, अंडाशय, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आपका चौबीसवां क्वेश्चन क्या कर रहा है दोस्तों, चौबीसवां क्वेश्चन आपका निकल के आ रहा है, पुष्प वाले पौधों में द्विनिषेचन की क्रिया होती है। ठीक है, पुष्प वाले पौधों में द्विनिषेचन की क्रिया होती है, तो कहाँ होती है ये आपको बताना है। ठीक है, कहाँ होती है ये आपको बताना है, मूल में, फल में, बीजांड में या जायांग में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कहाँ हो जाएगा, बीजांड में। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है पच्चीसवां, द्विनिषेचन क्रिया में त्रिक संलयन के पश्चात बनने वाले ऊतक का नाम है।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एंडोस्पर्म। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा, एंडोस्पर्म हो जाएगा। क्लियर है बातें? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है, अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है यहाँ पर एंजियोस्पर्म में निषेचनोपरांत बीज कवक बनता है। ठीक है, तो बीज कवक आपका जो बनता है वो क्या बनता है? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आपका, यहाँ पर जो आपका आंसर दिया हुआ है, ऑप्शन आपके बहुत सारे हैं, लेकिन जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, भ्रूण कोश। क्या हो जाएगा, भ्रूण कोश। उसके बाद सत्ताईसवां क्वेश्चन करा है, आलू में कायिक जनन होता है, आलू में कायिक जनन होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा भूमिगत तने से। ठीक है, क्योंकि आप सबको पता है आलू जो होता है क्या होता है आपका, तने का हिस्सा होता है। ठीक है, वो तना ही होता है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, कीट परागण होता है, तो कीट परागण होता है तो किन किन में होता है आपका कीट परागण, जो ऑप्शन दिया है उसकी रिगार्डिंग आपको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा, यहाँ सेल्विया में। किसमें होता है, सेल्विया में। तो सेल्विया में कीट परागण आपका होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है द्विनिषेचन विशेष लक्षण है। ठीक है, द्विनिषेचन का कौन सा विशेष लक्षण है? तो ठीक है, तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आवृत बीजी पादपों का। ठीक है, आवृत बीजी पादपों का यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद तीसरा आपका कह रहा है एक पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को क्या कहते हैं, एक पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को क्या कहा जाता है दोस्तों? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बिल्कुल सही होने वाला है, वो कौन सा है, बी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? ठीक है, कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा पेन को मोटा कर लेते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा पतला हो गया भाई। चलिए ओके, अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, ठीक है, कहाँ तक वो आपका, आई थिंक तीसवें क्वेश्चन तक हो गया। उसके बाद बात करते हैं इकतीसवें क्वेश्चन के, पराग कणों का पराग कोश से वर्तिकाग्र तक स्थानांतरण कहलाता है। तो क्या कहलाता है दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल क्या हो जाएगा, परागण कहलाता है। आप सबको पता होगा कि जो आपके पॉलीग्रैंस होते हैं वो क्या होते हैं, कीटों द्वारा, मतलब किसी के माध्यम से, ठीक है, किसी माध्यम से आपके ये जो पॉलीग्रेन्स होते हैं, परागकण होते हैं, ठीक है, जब पहुंचते हैं कहाँ, वर्तिका में, ठीक है, तो उसको क्या बोला जाता है, उस क्रिया को क्या बोला जाता है आपका, परागण बोला जाता है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका बत्तीसवां कह रहा है, निषेचन के द्वारा परागण से निकलने वाली पराग नलिका समानता किसके बीजाणु द्वारा बीजाणु में प्रवेश करती है। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा? अंडद्वार में। ठीक है, कहाँ प्रवेश करती है? अंडद्वार में। उसके बाद तैंतीसवां क्वेश्चन आपका कह रहा है नर का जननांग क्या है? ठीक है, नर का जननांग क्या है? तो यहाँ पर आपका option number C sorry B आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट हो जाएगा, मीन वृषण। उसके बाद अगला है आपका चौंतीसवां, कौन सा हार्मोन लड़कों में, आ, कौन सा हार्मोन लड़कों में यौनावस्था के लक्षणों को नियंत्रित करता है? तो यौनावस्था के लक्षणों को कौन नियंत्रित करता है, ऐसा कौन सा हार्मोन होता है? ठीक है, ऐसा कौन सा हार्मोन होता है दोस्तों? तो यहाँ पर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, टेस्टोस्टेरोन। क्या हो जाएगा? टेस्टोस्टेरोन। उसके बाद पैंतीसवां क्वेश्चन क्या रहा है, कौन सा हार्मोन लड़कियों में यौनावस्था लक्षणों को नियंत्रित करता है? यहाँ पर आपने देखा लड़कों के और यहाँ पर आपने देखा लड़कियों के। ठीक है, यहाँ पर आपने देखा लड़कियों के। तो दोस्तों यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? ठीक है, पैंतीसवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई? आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल क्या हो जाएगा? एस्ट्रोजन। क्या हो जाएगा? एस्ट्रोजन। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, स्त्रियों में निषेचन कहाँ होता है? ठीक है, तो स्त्रियों में निषेचन कहाँ होता है, जो फर्टिलाइजेशन किया होती है इसमें, मतलब जो आपके शुक्राणु और अंडाणु जब मिलते हैं तो वो कहाँ मिलते हैं, यही पूछा जा रहा है आपसे। ठीक है, आपसे यही पूछा जा रहा है छत्तीसवें क्वेश्चन में, तो आपको राइट आंसर करना है। ठीक है, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका डिंब वाहिनी में। ठीक है, कहाँ होता है दोस्तों? डिंब वाहिनी में। क्लियर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, सैंतीसवां, अंडाशय से अंडा उत्सर्जित होने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अंडाशय से अंडा उत्सर्जित होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? अंडोत्सर्ग। क्या कहा जाता है दोस्तों? अंडोत्सर्ग कहा जाता है। उसके बाद आपका अड़तीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, नर में वृषण क्यों उदर गुहा के बाहर वृषण कोश में स्थिर होते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि शुक्राणु उत्पादन के लिए आवश्यक, के लिए आवश्यक ताप शरीर के ताप से कम चाहिए। क्लियर है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं दोस्तों। चलिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, ठीक है, यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है दोस्तों, कह रहा है मादा मानव में, मादा मानव में योनि मार्ग से हर माह रुधिर एवं म्यूकस के स्राव के निष्कासन को कहते हैं। ठीक है, हर माह जो पीरियड आता है, ठीक है, तो मतलब उसको क्या कहा जाता है वही पूछा जा रहा है यहाँ पर। ठीक है, योनि मार्ग से जो ब्लड वगैरह निकलता है उसको क्या कहा जाता है, ठीक है, तो उसको कहा जाता है दोस्तों रजोधर्म। ठीक है, उसको क्या कहा जाता है दोस्तों, रजोधर्म, जिसको मासिक धर्म के नाम से भी जानते हैं। आप सबको पता होगा इसको क्या बोलते हैं, मासिक धर्म बोलते हैं। क्लियर है, चलो चलिए बढ़ते हैं फिर, जिसे पीरियड के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है, चलो अगला देश देखना दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका क्या कर रहा है, चालीसवां, प्लेसेंटा कहाँ पर स्थित होता है? प्लेसेंटा कहाँ पर स्थित होता है? तो दोस्तों जो आपका प्लेसेंटा होता है वो गर्भाशय में स्थित होता है। कहाँ स्थित होता है दोस्तों? गर्भाशय में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है किशोरावस्था की अवधि को क्या कहते हैं? ठीक है, किशोरावस्था की अवधि को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों किशोरावस्था की अवधि को क्या कहा जाता है?
प्यूबर्टी। क्या कहा जाता है दोस्तों? प्यूबर्टी कहा जाता है। ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है? प्यूबर्टी कहा जाता है, ठीक है। हालांकि जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के लायक होंगे उनके लिए मैं अलग से एक सीरीज लेके आऊंगा, ठीक है। आपको पूरा नहीं पढ़ना होगा, वहां पर आपको बिल्कुल सिलेक्टेड मटेरियल पढ़ने होंगे, लेकिन आप यहाँ पर चीज़ों को पढ़िए, सीखिए। क्लियर है? चलो चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है बयालीसवां, स्त्री में किस आयु में अंडाशय तथा गर्भाशय में होने वाली चक्रीय प्रक्रियाएं बंद हो जाती हैं? कितने साल के बाद ये जो मासिक धर्म वगैरह होता है ये बंद हो जाता है? तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, पचास वर्ष के बाद, ठीक है। कितने वर्ष के बाद? पचास वर्ष के बाद ये क्या होता है? बंद हो जाता है। क्लियर है? चलो तो बयालीसवां के यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सी। उसके बाद तैंतालीसवां क्वेश्चन करा है, यदि अंडे का निषेचन नहीं हो तो निम्नलिखित में से किसके परत टूटकर रुधिर में निष्कासित होती है? ठीक है, किसकी परत टूटकर रुधिर में निष्कासित मतलब रुधिर के रूप में निकलती है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसमें से आपका कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आपका क्या दिया है? इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आपका जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, यहाँ पर आपका कोई भी ऑप्शन नहीं होगा मेरे भाई। क्लियर है? चलो उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, ठीक है, चौवालीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, ऋतुस्राव की अवधि कितने दिनों की होती है? तो ऋतुस्राव की जो अवधि होती है दोस्तों वो कितने दिनों की होती है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दो से आठ दिन तक ये प्रोसेस चलती है, ठीक है। दो से आठ दिन तक ये क्या होता है आपका ऋतुस्राव होता है, जिसको मैंने मासिक धर्म में भी बताया था आप लोगों को। क्लियर है? अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन यौन संबंधी रोग है? तो आपका यौन संबंधी रोग कौन सा है भाई, आपको बताना है इसमें, ठीक है। तो पैंतालीसवें के यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मीन एड्स, गोनेरिया और सिफिलिस, ये सब के सब जितने होते हैं ये सब कैसे होते हैं, यौन संबंधी रोग होते हैं। कैसे होते हैं दोस्तों? यौन संबंधी रोग होते हैं। क्लियर है? चलो उसके बाद अगला क्या आपका, निषेचन क्रिया होती है मादा के, तो मादा के कौन से हिस्से में निषेचन क्रिया होती है, आपको ये जवाब देना है, ठीक है। कौन से हिस्से में निषेचन क्रिया होती है? तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, अंडवाहिनी में, ठीक है। कहाँ हो जाएगा? अंडवाहिनी में। क्लियर है? चलो उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कॉपर टी कौन से भाग में रखी जाती है? दोस्तों कॉपर टी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, एक्चुअल में कॉपर टी तुम्हारा गर्भ निरोधक का काम करता है, ठीक है। निषेचन क्रिया जो होती है उसको रोकता है, ठीक है, क्योंकि जो शुक्राणु होता है वो प्रवेश कर ही नहीं पाता, ठीक है। नर का जो शुक्राणु होता है मादा के अंदर एंटर नहीं कर पाता, तो उसको कहाँ लगाया जाता है, कॉपर टी को कहाँ लगाया जाता है, कहाँ सेट किया जाता है, ठीक है, कहाँ लगाया जाता है जिससे वो ठीक ठाक मतलब अच्छी जगह पर रहे, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, गर्भाशय में, ठीक है। कहाँ लगाया जाता है दोस्तों? गर्भाशय में। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है, कह रहा है एड्स नामक रोग होता है, ठीक है, एड्स नामक रोग होता है, तो वो आपका जो होता है किससे होता है, एड्स जो होता है किससे होता है, तो दोस्तों विषाणु से, मतलब आपका विषाणु आप बोल सकते हो, विषाणु मतलब वायरस, समझ में। और ये आपके जो विषाणु होते हैं बहुत ही मतलब खतरनाक होते हैं। आपने दो शब्द सुना होगा, एक सुना होगा आपने जीवाणु, ठीक है, और एक ने आप, एक आपने सुना होगा विषाणु। तो दोस्तों विषाणु मतलब होता है वायरस और जीवाणु मतलब बैक्टीरिया। मतलब ये नहीं कि मतलब क्या होता है, मतलब ये है कि जो आपके जीवाणु हैं ये आपके क्या होते हैं, लाभदायक भी होते हैं, हानिकारक भी होते हैं। लेकिन जो आपका विषाणु होता है हमेशा हमेशा क्या होता है, हानिकारक होता है, हमेशा हमेशा क्या होता है, हानिकारक होता है। अब अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है परिवार नियोजन की स्थायी विधि है। तो परिवार नियोजन की सबसे बढ़िया जो परमानेंट विधि है वो क्या मानते हैं दोस्तों, तो वो होता है वैक्सेटॉमी। क्या होता है दोस्तों, वैसेक्टॉमी, ठीक है, क्या होता है आपका वैसेक्टॉमी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहे इस चैप्टर के आपके बायोलॉजी के जो है आपके प्रश्न ऑब्जेक्टिव, आपने इनको देखा, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो आई थिंक आप लोग को क्लास पसंद आई होगी, ठीक है। और कैसी लगी क्लास आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और किस प्रकार की आप लोग क्लास चाहते हैं, आपकी डिमांड कैसी है वो ज़रूर बताइएगा, वो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, क्योंकि क्लासेस तो बाकी चल जैसी चल रही हैं आप देख रहे हैं, बाकी आपको जो भी टॉपिक पे आपको प्रॉब्लम हो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है दोस्तों। और आप लोग के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ लेकर के आ रहे हैं, ठीक है, आप लोग के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ लेकर के आ रहे हैं। जो भी बच्चे फिजिक्स और केमिस्ट्री में कमज़ोर हैं, ठीक है, जो भी बच्चे फिजिक्स में हों, ठीक है, फिजिक्स में या फिर किसमें, केमिस्ट्री में बहुत ज़्यादा वीक हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा, मतलब उनको अगर उनको थोड़ी सी भी फिजिक्स और केमिस्ट्री नहीं आती, मतलब अगर ये बोल सकते हो कि जिन्हें केमिस्ट्री का सी नहीं आता और फिजिक्स का पी नहीं आता, उनको भी क्या होगा, फिजिक्स और केमिस्ट्री से भाई साहब वो प्यार होगा, वो मोहब्बत होगी, आप देखोगे, ठीक है। तो आप लोग जो है चैनल के साथ बने रहिए, बहुत ही जल्दी ये प्लान लेकर के आ रहे हैं, ये खुशखबरी, ये सौगात आप सबके बीच में बहुत जल्दी लेकर के आ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, कब पता क्या हो जाए, ठीक है। तो आप लोग जो है होशियार रहिए, सावधान रहिए और ऑल वाले ऑप्शन को प्रेस करना, बेल आइकन प्रेस।